ठीक है, ठीक है, इन्फिनाइट रेडियस है स्ट्रेट रोड की और सर्कुलर रोड की रेडियस कितनी है, आर। इन्फिनाइट से हम जा रहे हैं आर की ओर, यानी कि यहाँ क्या हो रहा है, रेडियस रिड्यूस हो रही है। इन्फिनाइट से हम आर की तरफ जा रहे हैं, यानी कि हम स्ट्रेट रोड से जब सर्कुलर कर्व की ओर जा रहे हैं तो ग्रेजुअली हमारी रेडियस डिक्रीज हो रही है। ऐसा तो नहीं है इन्फिनाइट से सीधा हम आर पे पहुंच गए। फॉर एग्जांपल are हमारी 100 मीटर है, for example R is equal to 100 metre, और यहाँ पे इन्फिनाइट है स्ट्रेट रोड की। अगर हम स्ट्रेट रोड पे तुरंत एक सर्कुलर कर्व दे दें तो देखो क्या होगा, हम इन इन्फिनाइट रेडियस से एकदम से हम पहुंचेंगे किस पे, 100 मीटर की रेडियस पे, तो हमारा उसमें व्हीकल ओवरटर्न हो सकता है, हमें डिस्कम्फर्ट हो सकता है, ठीक है, टर्न लेने में। तो एक तो ये फ़ायदा हो गया कि रेडियस जो है वो डिक्रीज हो रही है ग्रेजुअली, है ना, एकदम से हमें 100 मीटर की रेडियस नहीं मिल रही है। एग्जाम्पल है 100 मीटर तो जो भी मीटर की होगी हमें धीरे धीरे रेडियस मिल रही है। एक तो ये फ़ायदा हो गया। दूसरा क्या है, आपने एक चीज़ सुनी होगी सुपर एलिवेशन। अगर नहीं सुनी तो आपका जब ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग सब्जेक्ट होगा तो आप सुन लोगे। सुपर एलिवेशन में क्या होता है कि जब हम कोई टर्न लेते हैं तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की वजह से हम बाहर की ओर खींचते हैं। अगर हम स्ट्रेट रोड पे जा रहे हैं तो हमें कोई भी साइड फोर्स नहीं लगता, लेकिन जब हम सर्कुलर पाथ पे जाते हैं तो हमें आउटर की ओर एक फोर्स लगता है जो हमें आउटर की ओर फेंकने की कोशिश करता है, ठीक है, जिसे हम सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कहते हैं। उसको ओवरकम करने के लिए, उसको रिड्यूस करने के लिए उस फोर्स को, जिससे हमारा जो व्हीकल है वो टर्न ना हो जाए, गिर ना जाए, पलट ना जाए, हम क्या करते हैं, ये रोड का एलिवेशन अगर ये है एक सीधी रोड का, तो उसको क्या करते हैं हम, जो आउटर एज है ना उसको थोड़ा सा टिल्ट कर देते हैं इस तरीके से, यानी कि रोड का जो आउटर एज है वो उठा हुआ होता है, थोड़ा सा टिल्ट होती है रोड, जिससे हमारा वो जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है वो रिड्यूस हो जाता है। ठीक है, आपने देखा भी होगा, ऑब्जर्व भी किया होगा, मैं अभी कोई पिक भी होगी उसकी तो वो भी दिखा दूंगा। तो ट्रांजिशन कर्व एक तो हो गई कि स्ट्रेट रोड से सर्कुलर रोड की ओर आप ट्रांजिशन कर रहे हो, रेडियस जो हो रही है वो ग्रेजुअली रिड्यूस हो रही है। एक हमने ये चीज़ देखी कि सर्कुलर कर्व के अंदर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगता है, तो उसको रिड्यूस करने के लिए हम आ, क्या करते हैं, सुपर एलिवेशन देते हैं। सुपर एलिवेशन ये हो गया, सुपर एलिवेशन एस ई। इसकी पिक दिखा देता हूँ पहले मैं, तभी समझ में आएगा, उसके बाद इसके आगे चलते हैं। यहाँ देखो आप, यहाँ पे आपको दिख रहा है कि रोड यहाँ से यहाँ पर जो है रोड थोड़ी ऊंची है और फिर ऐसे स्लोप ऐसे आ रहा है, है ना। ये सुपर एलिवेशन दिया हुआ है जिससे हमारा जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है, अगर मैं इसको एडिट कर लेता हूँ, हाँ ये जो हमारा सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है ये हमें इधर की ओर खींचता है, ठीक है। अब यहाँ एलिवेशन हो गया, इसका जो वेट है वो वेट थोड़ा सा डिस्ट्रीब्यूट इधर की तरफ हो गया, तो वो जो है ना कम हो जाएगा सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, ठीक है। इससे हमारा ओवरटर्न होने से व्हीकल बच जाएगा। तो ये सुपर एलिवेशन हर कर्व पे प्रोवाइड करते हैं। लेकिन अब ट्रांजिशन कर्व के केस में क्या होगा, फॉर एग्जांपल ये टिल्टिंग जो है, रोड टिल्टिंग जो हो रही है, अ, क्या कहते हैं, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स को रिड्यूस करने के लिए जो रोड टिल्ट कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल मान लो इसको बोलते हैं सेवन यूनिट, कि सेवन यूनिट टिल्ट कर दिया, ठीक है, कोई यूनिट दे दी, सेवन यूनिट टिल्ट कर दिया। अब स्ट्रेट रोड पे तो जीरो है टिल्टिंग, और एकदम से सर्कुलर कर्व पे आओगे तो सेवन है, तो ये तो बिल्कुल डिस्कम्फर्ट हो जाएगा। इसमें तो एक्सीडेंट होने के, व्हीकल ओवरटर्न होने के और ज़्यादा चांस है कि आप एक तो रोड स्ट्रेट रोड है जीरो टिल्टिंग, और एकदम से सर्कुलर कर्व पे आते हो तो आपकी एक तो रेडियस भी एकदम से आ गई, ठीक है, और ऊपर से आपकी टिल्टिंग भी आ गई, सुपर एलिवेशन भी आ गया, तो इस सही नहीं है। तो ट्रांजिशन कर्व में जिस तरह से रेडियस रिड्यूस हो रही है उस तरह से हम सुपर एलिवेशन भी ग्रेजुअली इंक्रीज करते हैं, तो एक ये फायदा हो गया इससे। अगर हम यहाँ से जो इसकी आउटर एज है ये ऐसे ये उठेगी थोड़ी सी, तो धीरे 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 उठेगी, धीरे धीरे, ठीक है। इससे क्या होगा, एक ग्रेजुअली इंक्रीमेंट हो गया सुपर एलिवेशन में भी, तो ये फायदा हो गया इसमें। तो दो फायदे हो गए, एक तो एक तो रेडियस जो है आपके वो ग्रेजुअली हो गई, एक सुपर एलिवेशन जो है वो भी आपका ग्रेजुअली इंक्रीज हो गया, ठीक है। एक एक चीज और देखो इसमें, जो सुपर एलिवेशन है, सॉरी सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है, उसका फॉर्मूला होता है, इक्वेशन आपने स्कूल में पढ़ा होगा और इसको बाद में अच्छे से डिस्कस कर लेंगे। V is equal to M V square by R, ये होती है, ठीक है। अब मेरे को ये बताओ, अगर आर की वैल्यू है इन्फिनाइट तो पी की वैल्यू क्या होगी, कोई बताएगा मुझे? आर की वैल्यू इन्फिनाइट है तो पी की वैल्यू क्या होगी?
जीरो।
जीरो होगी।
जीरो।
तो स्ट्रेट रोड पे तो रेडियस इन्फिनाइट है तो पी यानी सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जीरो हो गया स्ट्रेट रोड पे। और जैसे ही हमारी रेडियस आ जाएगी यहाँ पे हंड्रेड मीटर एग्जांपल के तौर पे, तो हमारा पी इंक्रीज हो जाएगा। तो एकदम से अचानक से सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लग रहा है तो वो ठीक नहीं है। तो जब ट्रांजिशन कर्व अगर हमने प्रोवाइड कर दिया तो पहले ही आएगा, फॉर एग्जांपल है, जो कैलकुलेशन है वो तो एग्जांपल के तौर पे है कि अगर सर्कुलर कर्व पे हमारा रेडियस हंड्रेड है तो ये कैसे होगा, पहले टेन आएगी रेडियस, सॉरी।
इन्फिनाइट रेडियस है ना, मान लो पहले है 500 है रेडियस, उसके बाद 400 है, उसके बाद 300 है, उसके तो ग्रेजुअली आपकी डिक्रीज हो रही है, ठीक है। और ग्रेजुअली अगर इस फॉर्मूले में जो सेंट्रीफ्यूगल का फोर्स का फॉर्मूला है, इसमें रेडियस को डिक्रीज कर रहे हो तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स इंक्रीज हो रहा है, है ना। तो आपको अचानक से सेंट्रीफ्यूगल फोर्स इंक्रीज नहीं हुआ, धीरे धीरे इंक्रीज हो रहा है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, और साथ में सुपर एलिवेशन भी ग्रेजुअली इंक्रीज हो रहा है, तो वो उसको बैलेंस कर रहा है। तो सारी चीज़ें बिल्कुल परफेक्ट हो गई। अगर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स इंक्रीज भी हो रहा है धीरे धीरे तो आपका सुपर एलिवेशन भी इंक्रीज हो रहा है धीरे धीरे, ठीक है, रेडियस डिक्रीज हो रही है, तो सारी चीज़ें परफेक्ट हो गई कि ट्रांजिशन कर्व की हेल्प से। बट यहाँ पे एक चीज़ है कि हर जगह ट्रांजिशन कर्व नहीं हो सकती, डिपेंड करता है स्पेस अवेलेबल है या नहीं है, ठीक है। अगर स्पेस होगा तभी आप ट्रांजिशन कर्व दे सकते हो, स्पेस नहीं है तो आपको स्ट्रेट रोड में एकदम से सर्कुलर कर्व देनी होगी, फिर वहाँ पे स्पीड लिमिट कम होगी, है ना। अगर ट्रांजिशन कर्व दी है तो जहाँ पे जिस रोड पे ट्रांजिशन कर्व गिवन है वहाँ पर जो स्पीड लिमिट की परमिशन होगी वो ज़्यादा होगी, और जहाँ पे ट्रांजिशन कर्व नहीं है वहाँ पे स्पीड लिमिट की लीव की जो स्पीड सॉरी स्पीड लिमिट की जो परमिशन होगी वो कम होगी, कि उन्हें पता है कि ट्रांजिशन कर्व है तो थोड़ी ज़्यादा स्पीड भी होगी तो चल जाएगा, लेकिन ट्रांजिशन कर्व नहीं है, स्पीड में आप जा रहे हो और अचानक से सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लग गया, अचानक से रेडियस डिक्रीज हो गई तो एक्सीडेंट होने के चांस है। तो एक एडवांटेज और डिसएडवांटेज ये भी हो गया, ठीक है। तो ये थी आपका एक इंट्रोडक्शन था आपका ट्रांजिशन कर्व का। अब चलते हैं बुक्स में क्या लिखा है वो देखते हैं, थोड़े से डायग्राम देख लेते हैं। एक तो ये डायग्राम देख लो आप, इसमें जैसे सुपर एलिवेशन की मैं बात कर रहा था, सुपर एलिवेशन की मैं बात कर रहा था, सुपर एलिवेशन ये आपकी इतनी सर्कुलर कर्व है, ये ट्रांजिशन कर्व है, ये वाली, ये ट्रांजिशन कर्व है, और ये बीच में सर्कुलर कर्व है, सुपर एलिवेशन आपका ऐसे जा रहा है। ये डायग्राम देख लो यहाँ पे, यहाँ पे आपका ट्रांजिशन कर्व भी है, रिवर्स कर्व भी है, सुपर एलिवेशन भी गिवन है। यहाँ पर सुपर एलिवेशन देख सकते हो आप। ये आपको लग रहा है कि जो रेड वाला जो बस है कि वो पलट जाएगी, वो पलटेगी नहीं, वो बैलेंस हो रही है, क्योंकि आपको उसकी वेट की वजह से वो इधर की साइड गिरने को हो रही है, लेकिन एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स वो उधर की साइड उसको ले जा भी रहा है दूसरे अपोजिट साइड में, तो इसलिए वो बैलेंस हो जाता है, पलट जाएगी अभी, ठीक है, इसलिए सुपर एलिवेशन हम देते हैं। यहाँ पे देख सकते हो आप ट्रांजिशन कर्व।
ठीक है, क्या कह रहा है ये बुक में आपका? On straight track two edges at the same level but the circular arc outer edge elevated depending on the radius of the curve. Speed to be vehicle expect to avoid overturning of the vehicle due to centrifugal force. वही सब चीज़ें बता रहा जो मैंने बताई, ठीक है। इंट्रोडक्शन ऑफ का ट्रांजिशन का between two straight and circular are shown in this permit the gradually elevation outer edge gradually introduce canted super elevation. ये जितनी भी कर्व है ना आपका, एक जो रिवर्स कर्व है, कंपाउंड कर्व है, और आपका क्या है, क्या कहते हैं, स्ट्रेट ट्रांजिशन कर्व है, सर्कुलर कर्व है, सारी एक चीज़ पे बहुत डिपेंड करती हैं, वो है स्पेस। जहाँ पे कर्व दे रहे हो वहाँ पे स्पेस कितना अवेलेबल है। ऐसे तो आप कहीं कहीं पर आप देखोगे कि एकदम से टर्न आ जाता है, एकदम से स्ट्रेट रोड है और एकदम से 90 डिग्री का टर्न है, ठीक है, वहाँ पे एक्सीडेंट होने के भी बहुत चांस होते हैं। तो वो डिपेंड करता है स्पेस है, आसपास घर बने हुए हैं, वहाँ पे नहीं दे सकते आप कर्व, तो इस पे भी डिपेंड करता है। अगर ये क्वेश्चन उठता है कि हम कौन सी कर्व कहाँ प्रोवाइड करें, है ना, वो वहाँ के एरिया पे डिपेंड करता है, स्पेस अवेलेबल है और स्पेस किस टाइप का अवेलेबल है, ठीक है। स्पेस अगर मान लो रिवर्स स्पेस अवेलेबल है तो रिवर्स में ही कर्व बनानी पड़ेगी, ठीक है। बहुत सारा ओपन एरिया है तो वहाँ पे आप इस ट्रांजिशन और सर्कुलर कर्व बेटर है, वहाँ पे वो दे सकते हो। तो डिपेंड करता है कि एरिया किस टाइप का है और वहाँ बजट किस टाइप का है, कि हमें कटिंग फिलिंग ना करनी पड़े और बिना कटिंग फिलिंग के हम कर्व दे दें। तो इन सब चीज़ों पर डिपेंड करता है कि हम किस टाइप की कर्व प्रोवाइड करें। एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज, यहाँ पे डायग्राम भी दिया हुआ है कर्व का, इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं, उसके बाद आगे चलते हैं। <clears throat> ये आपकी कर्व है इन्फिनाइट रेडियस, इसको हम ऐसे भी बोल सकते हैं कि ऐसी कर्व जो हमें इन्फिनाइट से आर की ओर ले आती है और आर से इन्फिनाइट की ओर ले आती है, उसको हम ट्रांजिशन कर्व कह सकते हैं। ये भी डेफिनेशन लिख सकते हो आप। यहाँ देखोगे कि यहाँ पे इन्फिनाइट रेडियस से आर की ओर ले आ रहे हैं, लेकिन यहाँ पे अगर देखोगे कि आर रेडियस से इन्फिनाइट रेडियस की ओर जा रहे हैं, तो इस तरह से भी आप डेफिनेशन लिख सकते हो कि वो कर्व जो हमें ट्रांजिशन करती है इन्फिनाइट से आर या फिर आर से इन्फिनाइट रेडियस की ओर, ठीक है। यहाँ तक आपकी ये सर्कुलर रेडियस है, उसके बाद ये आपकी ट्रांजिशन कर्व है, डेल्टा एंगल, और सारा डायग्राम वैसे ही है आपका जैसे था। Advantage, chances of overturning a vehicle and derailment of train are reduce considerably, ये तो बता चुका हूँ, ओवरटर्निंग के चांस कम हो जाते हैं। एडवांटेज डिसएडवांटेज आते हैं, इनको ऐसे याद कर लो, दोबारा ना पढ़ना पड़े, ठीक है। चांसेस ऑफ ओवरटर्निंग कम हो जाते हैं।
It's provide comfort to the passenger while vehicle negotiating a curve. अच्छा, इसमें क्या होता है, अगर आपको है ना डायरेक्टली स्ट्रेट रोड के पास सिंपल सर्कुलर कर्व है तो क्या होता है, जब गाड़ी चलाते हैं ना तो जो स्टेयरिंग है वो एकदम से अचानक से घुमाना पड़ता है, और जब एकदम से अचानक से घुमाते हैं ना, बहुत ज़्यादा घुमाना पड़ता है, तो जो ड्राइवर है बैठे हुए हैं वो दूसरी साइड और विंडो की तरफ थोड़ा सा टच हो जाते हैं, थोड़ा सा टकरा जाते हैं, स्पीड के ऊपर स्पीड ज़्यादा हो गई तोड़ के भी बाहर निकल जाएंगे, ठीक है, तो हो जाते हैं। और बहुत ज़्यादा स्टीयरिंग यानी कंफर्ट सा थोड़ा सा ड्राइवर परेशान हो जाता है एकदम से, है ना, एकदम से उसका फोकस वहाँ पे हो जाता है, सारा चीज़ें ध्यान वहाँ पे आ जाता है। लेकिन अगर आपका ट्रांजिशन कर्व दिए तो हल्का सा स्टीयरिंग को टिल्ट करना होता है, रोटेट करना होता है, वो बिल्कुल प्यार से स्मूथली आपका व्हीकल टर्न ले लेता है। The third point है the super elevation is introduce gradually in the proportion rate of change of curve, ये बता चुका हूँ। फोर्थ पॉइंट है permits high speed at curve, ये भी बता चुका हूँ कि अगर ट्रांजिशन कर्व है तो वहाँ पे स्पीड की लिमिट भी बढ़ जाएगी। It reduce the wear on the running gear. आप जब देखो, जब जो गियर्स हैं और गाड़ी का जो मतलब गाड़ी की जो मशीनरी है उस पर भी इफेक्ट पड़ता है इस चीज़ का, ठीक है। अगर एकदम से कर्व आ रही, एकदम से रोटेट हो रहे, तो उस चीज़ का उसके गियर्स पर भी उसके अंदर फ़र्क पड़ता है। नेक्स्ट है आपका क्या रिक्वायरमेंट है, क्यों रिक्वायरमेंट है, तो आपका पता ही चल गया कि रिक्वायरमेंट क्या है, पर इसको लिखेंगे कैसे, ये हम कैसे पता करेंगे कि रिक्वायरमेंट क्यों है किसी भी ट्रांजिशन कर्व की। A transition curve introduced between tangent and the circular curve should fulfill the following condition. एक टेंजेंट और सर्कुलर कर्व के बीच में आपके क्या बनती है, ट्रांजिशन कर्व, लेकिन उस कब बनेगी, क्या कंडीशन होनी चाहिए, the it should be tangential to straight, ठीक है, it should meet circular curve tangentially, the curve should be zero or infinite at the origin of the tangent. जो ओरिजिन है यहाँ पे, ये जो स्ट्रेट रोड है और ये जो आपका टेंजेंट है, यहाँ पर जो होगा कर्व की रेडियस जो होगी वो इन्फिनाइट होगी। Its curvature should be equal to that of circular curve at the junk with the circular curve. The rate of change of curvature from 0 to radius of the circular curve should be same at the increase of the count of super elevation. The length of the transition curve should such that the full cant और super elevation attain at the junction with the circular curve. ये सब जो टर्म्स है ना, इसमें क्यों रिक्वायरमेंट है, अभी ऐसे बताऊंगा ना आपको समझ में नहीं आएगा, ये इक्वेशन से समझ में आएगा कि ये क्या कह रहा है। Rate of change of the super elevation है वो क्या होना चाहिए, रेट ऑफ चेंज ऑफ जो रेडियस है वो क्या होना चाहिए, उनका रेट भी तो डिपेंड करता है ना।
अब मैंने तो बोल दिया ग्रेजुअली चेंज हो रहा है, आर भी रिड्यूस हो रही है ग्रेजुअली और सुपर एलिवेशन भी इंक्रीज हो रहा है ग्रेजुअली, पर उसका रेट क्या है, कितना रेट हमारा प्रोवाइड कर सकते हैं, कितना रेट हमारे लिए ठीक है जो कंफर्ट रहे, ठीक है, उन सब चीज़ों से हमें पता चलेगा कि हम ट्रांजिशन कर्व के लिए क्या क्या होना चाहिए। मान लो फॉर एग्जांपल बता रहा हूँ मैं आपको, आपके पास स्पेस भी है, सब कुछ भी है, लेकिन वहाँ पे आप जब ट्रांजिशन कर्व प्रोवाइड कर रहे हो तो जो rate of change of super elevation है और जो आपका ग्रेजुअली रिड्यूस रेडियस है वो वो नहीं दे पा रहे जो चाहिए कंफर्ट ड्राइविंग के लिए, तो वहाँ पे हम ट्रांजिशन कर्व नहीं दे पाएँगे। सुपर एलिवेशन को हम कैंट भी बोलते हैं, ठीक है, तो कंफ्यूज मत होना, कभी बुक्स में लिखा देखो, देखो यहाँ पे आप देख सकते हो सुपर एलिवेशन को हमने कैंट ही बोला है, और यहाँ पे आप डायग्राम देख सकते हो उसका। इतना ज़्यादा नहीं होता है सुपर एलिवेशन जैसे इस, इसमें दिया हुआ है आपके डायग्राम में, समझाने के लिए दिया हुआ है, क्योंकि जो एंगल है वो बहुत छोटा बन रहा होता है तो उसके ट्रायंगल बन जाए वो आपको दिख जाए, इसलिए उन्होंने क्या हुआ है इतना ज़्यादा एलिवेशन दिया हुआ है। ये जो आपका एलिवेशन है ये ये रोड है, ये रोड, ठीक है, केवल समझाने के पर्पज से दिया हुआ है। ये व्हीकल है, व्हीकल का सेंटर पॉइंट ये है जी, ठीक है, ये मास वेट है, सेंटर ऑफ द वेट, ठीक है, ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लग रहा है पी, जिसकी इक्वेशन मैंने लिखवाई थी आपको M V square by R, ठीक है, ये क्या है आपका radius of the curve R, ठीक है। फॉर्मूला ये था आपका पी इक्वल टू, मैंने जो फॉर्मूला आपको बताया था वो बताया था P equal to M V square upon R. M क्या है, मास, मास को वेट में कन्वर्ट करोगे तो ये डब्ल्यू बाई जी हो जाएगा, तो इक्वेशन आ गई, डब्ल्यू हो गया वेट, वेट हो सकता है आपका न्यूटन, किलो न्यूटन या केजी में, gravity V square upon R, V है आपका speed of the vehicle metre per second में, आर है आपका radius of the curve metre में, जी है acceleration due to gravity 9.81 metre per second square, ठीक है। अब इसको कैसे सोल्व, तो यहाँ पे अगर हम टेन थीटा लगाएं तो टेन थीटा बराबर आता है हमारा एच बाई बी, बी ये है हमारा और एच ये है और थीटा ये है। इसको मैं हटा देता हूँ एक बार।
ये है हमारा थीटा एंगल, ये है हमारा बी और ये है एच। तो इस ट्रायंगल में tan theta बराबर एच बाई बी हो जाएगा, ठीक है। और या आप इसको लिख सकते हो M N by M G, M N by M G भी लिख सकते हो। यहाँ पे देखो भाई ये हो आपका बेस ही तो है, तो ये ले लो आप, या आप ये ले लो एम जी, यही ट्रायंगल तो बन रहा है यहाँ पर भी। ये थीटा और ये थीटा सेम होगा, ठीक है। तो इसको लिख दिया M N by M G. M N क्या है आपका, एम एन इस डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है, ये हो गया पी। और आपका एम जी क्या है, जो वेट लग रहा है डब्लू। तो यहाँ तक तो कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है। पूछ लेना डाउट आए तो, इसमें डेरिवेशन दी हुई है सुपर एलिवेशन की, एक बार कंप्लीट कर लेते हैं। या फिर इसको लिख सकते हैं V square upon G R. यहाँ पे क्या आ गया हमारा पी बाई डब्ल्यू, और पी की वैल्यू आप लिख सकते हो यहाँ पे, और इसको जी की फॉर्म में लिख सकते हो पी की वैल्यू, और H by B equal to V square upon G R हो जाएगा। और यहाँ से एच निकाल लोगे आप तो B V square upon G R हो जाएगा। क्या क्या है इसको समझना, ठीक है, वो तो कैलकुलेशन आप समझ ही जाओगे। हमें पी की वैल्यू पता है, पी यानी कि फोर्स की वैल्यू पता है, एक्सेलरेशन फोर्स की। तो हम ये क्या कर रहे हैं, हम आपने देखा होगा ये जो रोड है ये ऐसे टिल्ट हो गई है, मतलब इसमें सुपर एलिवेशन गिवन है, ठीक है। ये रोड कैसी थी हमारी, स्ट्रेट रोड पे, स्ट्रेट पे हमारी ये रोड ऐसी थी। यहाँ ये कौन सी है, स्ट्रेट रोड, ये क्या है, सर्कुलर रोड, ठीक है। अब सर्कुलर रोड पे ये वाला जो पोर्शन है हमने ये ऊपर उठा दिया एच पे, तो हमें एक ऐसी इक्वेशन चाहिए एच की फॉर्म में जो आए, ठीक है। तो हमें एच की फॉर्म में अगर कोई इक्वेशन मिल जाएगी तो हमें पता चल जाएगा कि एच को हमें कहाँ पर कितना उठाना है, ठीक है। तो यहाँ पर कैलकुलेशन से ट्रायंगल की प्रॉपर्टी लगाने से हमें एच बराबर B V square G R मिल गया। बी क्या है, width of the road, V क्या है, velocity of the speed of the vehicle, G क्या है, ग्रेविटी ऑफ एसेलरेशन, आर क्या है, रेडियस ऑफ the curve. और अब इन सबको कौन भूल जाओ तो एच बराबर अगर ये आ रहा है हमारा वन बाय are, इसको याद रखो क्योंकि और सारी चीज़ें तो कांस्टेंट है, है ना, कांस्टेंट नहीं है, सॉरी कांस्टेंट नहीं है, हमारा width of the road constant है, जी कांस्टेंट है, वी कांस्टेंट नहीं है, वी क्या है, स्पीड ऑफ द व्हीकल, तो स्पीड ऑफ द व्हीकल भी हम इसी से निकाल सकते हैं। यानी कि हमें आर को हमें चेंज करते हुए देखना है और आर की वैल्यू से हमें पता चल जाएगा सुपर एलिवेशन कितना लगाना है, और सुपर एलिवेशन और आर की हेल्प से हमें पता चल जाएगा कि वहाँ पर स्पीड की कितनी परमिशन देनी है। प्रैक्टिकली समझ लो इसको, एक कैलकुलेशन तो कर ही लोगे, समझ गए। तो हमें पी जो है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की वैल्यू पता है M V square by R, ट्रायंगल की प्रॉपर्टी लगा के हमने व्हीकल को सुपर एलिवेशन पर रख के हमें पता करा कि एच बराबर B V square by G R ठीक है। अब यहाँ पे देखोगे h equal to one by R मैंने ऐसे लिखा है कि लगभग ये इसके बराबर है, तो आर अगर डिक्रीज हो रहा है तो एच इंक्रीज हो रहा है, तो जितना ज़्यादा रेडियस ऑफ द कर्व कम होगा उतना ही ज़्यादा सुपर एलिवेशन देना होगा, क्योंकि रोड में तो आर इन्फिनाइट है, ज़ीरो है, तो इसलिए एच बहुत कम है, एच होता ही नहीं है आपका एलिवेशन स्ट्रेट रोड पे। तो इस तरीके से ये हमारा है, और इसमें वी भी इंट्रोड्यूस हो रहा है, व्हीकल की स्पीड तो हम उसके हिसाब से बता सकते हैं कि मतलब कोई भी गैस वो नहीं है कि इतना एलिवेशन है तो इतनी स्पीड है, पूरा एक फॉर्मूला है हमारे पास, उससे हम स्पीड भी निकाल सकते हैं कि अगर यहाँ पे सुपर एलिवेशन इतना दिया हुआ है तो हमें यहाँ पे व्हीकल की स्पीड क्या रखनी है। ठीक है, यहाँ तक तो आपको समझ में आ ही गया था कि आपका ये tan थीटा बराबर पी बाई डब्ल्यू, और यहाँ इस इक्वेशन से आप पी बाई डब्ल्यू क्या लिखते हो, V square by G R, और पी बाई डब्ल्यू किसके बराबर है, एच बाई बी के, बी वहाँ पे चला जाएगा तो V square B by G R equal to H, H क्या है, सुपर एलिवेशन। तो हमने एक ऐसी इक्वेशन फाइंड कर ली कि जिसमें हम सुपर एलिवेशन निकाल सकते हैं। ये डेरिवेशन है, ये आ सकती है, ट्रांसपोर्टेशन में भी काम आएगी आपके, ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग में, और ये यहाँ पर भी काम हो रही है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में भी आती है ये काम। इस डेरिवेशन में कुछ भी नहीं है, अगर आपको कोई डाउट हो तो इसमें पूछ लो, वरना हम क्लास को आज यहीं पे लीव करेंगे और नेक्स्ट क्लास में आगे पढ़ेंगे। है किसी का इसमें डाउट? सिंपल सी, सिंपल सी है बहुत। जो आपका P equal to W G by V square R है ना, ये तो कांस्टेंट है, तो स्कूल में पढ़ा हुआ है, इसकी डेरिवेशन की जरूरत नहीं है, तो याद कर लो कि फोर्स बराबर इतना है। उस फोर्स को हमें एलिवेशन की फॉर्म में ले आए हैं, बस ट्रायंगल की प्रॉपर्टी लगा, कुछ भी नहीं किया है। ठीक है, डाउट नहीं है तो अब क्या करें। मैंने जैसे कहा था आपको कि आज क्लास थोड़ी कम होगी तो क्लास को जल्दी लीव करते हैं। दो चालीस का लेक्चर जरूर कर लेना, इसके ऊपर न्यूमेरिकल और भी चीज़ें हैं, है ना, जल्दी जल्दी सिलेबस भी खींचना है हमें, तो दो चालीस पे कोई एबसेंट मत होना, ये लंच के बाद वाले लेक्चर में बहुत बच्चे एबसेंट हो जाते हैं। ठीक है, आप लीव कर सकते हो, ठीक है, क्लास लीव कर सकते हो आप, और कोई भी डाउट वाउट हो तो नेक्स्ट क्लास में दो चालीस वाली क्लास में पूछ लेना, ठीक है।